किडनी की समस्या होने पर बचें ये पाँच सब्जियाँ। हम सभी जानते हैं कि सब्जियाँ हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छी हैं, लेकिन गुर्दे की समस्याओं वाले लोगों के लिए कुछ आश्चर्यजनक रूप से हानिकारक हो सकते हैं। इसलिए यदि आपके पास गुर्दे की समस्या है या सिर्फ अपने गुर्दे को खुश रखना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। इससे पहले कि हम उन पाँच सब्जियों में गोता लगाएँ जिन्हें आपको सीमित करना चाहिए या उनसे बचना चाहिए, इनके लिए दो मुख्य दोषियों, पोटेशियम और फॉस्फोरस सामग्री को समझना महत्वपूर्ण है। आमतौर पर ये खनिज आपके लिए अच्छे होते हैं, लेकिन जब आपके गुर्दे कमजोर होते हैं तो उन्हें स्वस्थ स्तर पर रखने में परेशानी हो सकती है, जिससे संभावित स्वास्थ्य जोखिम हो सकते हैं। रक्त में उच्च पोटेशियम का स्तर आपके दिल में विद्युत संकेतों को बाधित कर सकता है, संभावित रूप से अनियमित हृदय ताल, मांसपेशियों की कमजोरी और गंभीर मामलों में पक्षाघात का कारण बन सकता है। दूसरी ओर, रक्त में उच्च फॉस्फोरस हड्डियों से कैल्शियम चुरा सकता है, जिससे वे कमजोर हो जाते हैं। ये हृदय और फेफड़ों जैसे अंगों में कैल्शियम जमा होने का कारण बन सकता है, जिससे दिल का दौरा, स्ट्रोक और सांस लेने में समस्या का खतरा बढ़ जाता है। जिन पाँच सब्जियों पर हम चर्चा करने जा रहे हैं, वे इन दो खनिजों में उच्च हैं। यही कारण है कि आपको उनसे बचने या सीमित करने की आवश्यकता है। हमारी सूची में सबसे पहले पालक है। ये पत्तेदार हरी सब्जी पोटेशियम का एक अच्छा स्रोत है। पकाए जाने पर लगभग पाँच सौ अट्ठावन से 840 मिलीग्राम प्रति 100 ग्राम होता है। ये ऑक्सालेट्स में भी उच्च है, जो आपके गुर्दे में कैल्शियम के साथ बांध सकता है और गुर्दे की पथरी बना सकता है। गुर्दे की पथरी से ग्रस्त लोगों के लिए इस हरे रंग को सीमित करना सबसे अच्छा है। इसके बजाय पत्तेदार सब्जियों का चयन करें जो पोटेशियम, फॉस्फोरस और ऑक्सालेट्स जैसे बोक चॉय और नापा और हरी गोभी में कम हैं। हमारी सूची में दूसरा स्विस चार्ड है। पालक के समान स्विस चर्ड एक और पत्तेदार हरी सब्जी है जो पोटेशियम और ऑक्सालेट्स में उच्च है। 100 ग्राम पके हुए स्विस चार्ड में लगभग पाँच सौ उनचास मिलीग्राम पोटेशियम होता है। तो इस हरे को बेहतर ढंग से सीमित करें। एक और सब्जी जिसे आपको देखना चाहिए वह है चुकंदर का साग। बीट के पत्तेदार शीर्ष भी पोटेशियम में उच्च होते हैं। 100 ग्राम पके हुए चुकंदर के साग में लगभग 909 से 1 309 मिलीग्राम पोटेशियम होता है, जो वास्तव में उच्च होता है, इसलिए इस पर ध्यान दें। चौथा, आलू। आलू पोटेशियम और फॉस्फोरस का एक अच्छा स्रोत है। इसलिए यदि आपको गुर्दे की बीमारी है तो आपको इन दोनों खनिजों के सेवन को सीमित करने की आवश्यकता हो सकती है। एक मध्यम आलू में प्रति 100 ग्राम सर्विंग में लगभग 620 मिलीग्राम पोटेशियम होता है।
इससे पहले कि हम जारी रखें, अगर आपको यह वीडियो मददगार लगा तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारी सूची में अंतिम टमाटर है। टमाटर महान है, लेकिन वे पोटेशियम और फॉस्फोरस में भी उच्च हैं। एक मध्यम टमाटर में प्रति 100 ग्राम में लगभग दो सौ सैंतीस से दो सौ बानवे मिलीग्राम पोटेशियम और 28 मिलीग्राम फॉस्फोरस होता है। तो इन सब्जियों को सीमित करें और अन्य सब्जियों का चयन करें जो न केवल स्वस्थ हैं, बल्कि आपके गुर्दे को भी लाभ पहुंचा सकते हैं, जैसे कि केल, गोभी, फूलगोभी और घंटी मिर्च।